Tech Steps के इस वीडियो में दोस्तो मैं आपको समझाऊंगा Big Basket आप क्या है और आप कैसे आप इस आप को यूज कर सकते हैं और इनके फीचर्स के बारे में मैं आपको समझाऊंगा इस वीडियो में तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करना ना भूलिएगा साथी बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा जिससे मेरे हर लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चलिए दोस्तो सबसे प को चूज करने बोलेगा या सेलेट करने बोलेगा और अगर आप एक्जिस्टिंग कस्टमर हैं तो लॉगिन सकते हैं दोस्तो मैंने पहली बार बिग बास्केट अप ओपन किया इसलिए मैं भी जो भी डिफॉल्ट सेटिंग से वही रहने देता हूं और लॉगिन अभी नह दिखा हुआ है उसके बाद दोस्तों यहां पर जो भी ओफर है वो दिखा रहा है तो दोस्तों यहां पर उसके नीचे दोस्तों आपको यहां पर जो भी प्रोड़क्ट्स में जो भी ओफर चल रहे हैं वो दिखा रहा है यहां swipe left swipe right कर सकते हैं और जो भी available products पर ओफर चल र प्राइट करकर देख सकते हैं, यहाँ पर आप फ्लैट 50% आफर का एक section है, आप इसको scroll करकर देख सकते हैं, जो भी पसंद हो, उसे cart में add कर सकते हैं, इसी तरह दोस्तों बहुत सारे sections हैं, और उसी में एक trending now का section है, जो भी trend हो रहा है, big basket में, वो आपको यहाँ पर इस section में दिखाएगा, इसी तरह आप scroll करते जाएंगे, तो आपको और कुछ sections मिलेंगे, जैसे के fruits and vegetables का section है, ठीक है, उसके बाद 20% off, यहाँ पर mango and melon range में आपको जो जितना भी discount सेल रहा है, आपको यहाँ पर दिख जाएगा, उसके बाद food grains, oils and masalas हैं, इसी तरह दोस्तों आप scroll क categories open हो जाएंगी, जो भी category में आप shopping करना चाहते हैं, grocery की, उस पर tap करिए, मैं आपको समझाने के लिए, fruits and vegetables पर tap करता हूँ, उसके अंदर जो भी subcategories है, वो आने लगेंगे, जैसी आप कोई भी subcategory पर tap कर select करेंगे, तो उससे related आपको यहाँ पर fruits और vegetables है, जो भी आपने select किया, वो list करने लगेगा, मैं यहाँ से back ले चलता हूँ, उसके बाद दोस्तो, menu में अगला option search का है, search पर आप tap करेंगे, तो उपर आप search कर सकते हैं, जो भी आपको अगर नहीं मिल रहा है, तो उपर keywords के जरीए search कर सकते हो, नहीं popular searches का section है, तो और इन popular searches में जो भी tags दिख shopping list में, मतलब big basket app आपको recommend कर रहा है, जो भी आप product खरीदना चाहते हो, यहाँ से add कर सकते हो, उसके बाद दोस्तो, basket का section है, जो भी आपने grocery add की है, खरीदने के लिए, आपको यहाँ पर basket पर दिखाएगा, मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैं आपको समझाने के लिए, यहा आपको यहाँ दिखाने लगा है, कुछ भी changes करना है, तो यहाँ से कर सकते है, remove करने के लिए, आपको item को select करका swipe left करना पड़ेगा, तो right side में remove item का option आजाएगा, जो कि आप देख पा रहे हैं, और यहाँ से अगर आप location चेंज करना चाहते हैं, तो जिस भी जगा रहते हैं इस location को हैं select कर लीजे, यहाँ total दिखा रहा है और कितनी savings हुई है, यहाँ पर दिखा रहा है, अब हमें login और sign up करने बोल रहा है, क्योंकि अभी तक हम logged in नहीं है, यह account बनाया नहीं है, तो मैं login sign up पर tap करता हूँ, tap करते ही दोस्तों, यहाँ से अब आपको number पूछ रहा है तो यहाँ से आपका जो भी number है, वो यहाँ पर दिखा रहा है, इस पर tap कर दीजे continue पर, अब आप से यहाँ पर आपका first name, last name और email address मांग रहा है, अब दोस्तों यहाँ पर आप start shopping के बटन पर tap करिए, tap करते ही दोस्तों, यहाँ पर आपका address add करने बोल रहा है, इस पर आप tap करिए, अब भी आपसे permission मांग रहे device की location, access करने के लिए, मैं इसको allow कर देता हूँ, यहाँ पर आप अपने personal details add कर दीजे, मैं address add कर देता हूँ, अब दोस्तों, delivery location जो भी आप चाहते हो, select कर लीजे, मैं समझाने के लिए, जो भी current location है, मैं इसको select कर लेता हूँ, use this location पर tap करता हूँ, अब दोस्तों, आप से delivery options पूछ रहा है, यहाँ से आप change कर सकते हैं, और delivery charges रुपीज 50 बता रहे हैं, जो भी है, items देखना चाहते हैं, जितने भी item हैं, वो यहाँ पर दिखाएगा, जैसे मैं दो items select करके रखे हैं, तो view 2 items दिखा रहे हैं, आपने मान लीजे 10 items है, तो view 10 items ऐसा दिखाए है, जो भी आपकी preferred delivery timings है, आप यहाँ से select कर सकते हैं, इस list से, और delivery charges 50 रुपीज दिखा रहे हैं, confirm करने के लिए proceed to pay का option है, इस पर tap कर दीजे, पेमेंट कर दीजे, तो आप, तो इस तरह आप big basket app से shopping कर पाएंगे, तो मैं यहाँ से आपको back ले membership है, customer care से बात करना है, तो customer service का option है, यहाँ पर review और ratings देना है, products को तो यहाँ से आप, जहाँ से आप दे सकते हैं, rate and review की products है, BB cookbook है, यहने big basket cookbook है, gift card है, BB style है, notifications है, FAQs है, यहाँ पर आपको बहुत सारे features मिल जाएंगे, इस menu में, जो भी आप use करना चाहते हैं, अपने ज चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलता हूँ आपसे मैं अगले वीडियो में